नमस्कार, NEWS 21 देख रहे हैं आप और Khabar Din Bhar बुलेटिन में आपका स्वागत है। झालावाड़ के न्यू ब्लॉक स्कूल के खेल मैदान पर दबंगों द्वारा अतिक्रमण का मामला सामने आया है। मामले की जानकारी मिलते ही शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने अतिरिक्त जिला कलेक्टर सत्यनारायण अमेठा को 24 घंटे के भीतर कब्जा हटाने के सख्त निर्देश दे दिए हैं। लेकिन 24 घंटे बीत जाने के बावजूद भी प्रशासन द्वारा खेल मैदान को लेकर कोई कार्रवाई नहीं की गई है। ऐसे में न्यू ब्लॉक स्कूल के छात्रों ने एबीवीपी कार्यकर्ताओं के नेतृत्व में आज स्कूल के खेल मैदान पहुंचकर जमकर प्रदर्शन किया और जिला प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी की। प्रदर्शनकारी छात्रों का कहना है कि शिक्षा मंत्री का निर्देश भी जिला प्रशासन के लिए कोई मायने नहीं रखता है। सूचना मिलने पर एएसपी चिरंजी लाल मीणा खेल मैदान पहुंचे और प्रदर्शन कर रहे छात्र नेताओं से बातचीत कर समझाइश की। समझाइश के बाद एबीवीपी के प्रदेश पदाधिकारी पुष्पेंद्र नागर ने कहा कि अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक द्वारा बताया गया है कि अतिरिक्त जिला कलेक्टर आज बाहर हैं और जिला कलेक्टर भी वीसी में है, इसलिए छात्र नेताओं ने प्रदर्शन को सोमवार तक के लिए टाल दिया। झालावाड़ से नवीन राजवाल की रिपोर्ट।
बच्चे इकट्ठे हैं, उनके बच्चों से बात की गई तो इसमें सोमवार को सुबह दस ग्यारह बजे के आसपास एडीएम साहब के यहाँ पे मीटिंग रखेंगे और इसमें संबंधित जिनका ये स्टेडियम है उनके बारे में बात करके आगे विधिक कार्रवाई कराएंगे। इस संदर्भ में चूंकि ये संज्ञान में आया है तो इसमें मीटिंग करवा करके जिनका खेल मैदान है, जिनमें सरकार की ओर से अधिकृत रूप से है, उनसे बात करके आगे इसमें विधिक कार्रवाई कराएंगे।
जी, कल मंत्री जी ने बोला था कि 24 घंटे में अतिक्रमण को ध्वस्त करना है। उसी विषय को लेकर हम यहाँ पर उपस्थित हुए हैं। जिला प्रशासन ने जैसा कि मंत्री महोदय के सामने कहा था कि हम कल पूरे जाब्ते के साथ में प्रशासन उपस्थित रखे इस अवैध अतिक्रमण, अवैध ढांचे को गिराने का काम करेंगे, लेकिन प्रशासन की सोई हुई आंखें अभी तक भी नहीं खुल पा रही है। और विद्यार्थी परिषद अंतिम रूप से चेतावनी देते हुए हम कहते हैं कि जब तक ये अतिक्रमण ध्वस्त नहीं हो जाता तब तक विद्यार्थी परिषद और यहाँ के छात्र अडिग रहेंगे अपनी बात पर कि इस अवैध ढांचे को गिराकर विद्यालय को स्वतंत्र खेल मैदान दिया जाए।
जो न्यू ब्लॉक का खेल ग्राउंड है, इस पे कुछ माफियाओं द्वारा अतिक्रमण 30-35 साल से किया हुआ है। हमने इसको जिला प्रशासन को कई बार अवगत कराया है, जिसके बाद कल शिक्षा मंत्री जी झालावाड़ दौरे पे थे तो उस दौरान उनको अवगत कराया है, जिसके बाद उन्होंने एडीएम साहब को यहाँ से अवगत कराया था कि वहाँ पर जो भी अतिक्रमण माफियाओं द्वारा अतिक्रमण किया हुआ है उसको ध्वस्त करें। एडीएम साहब ने यह आश्वासन दिया था कि 24 घंटे यानी कल हम उस अतिक्रमण को हटाएंगे, लेकिन यहाँ पर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। एडीएम साहब को हमने फोन भी किया है, लेकिन एडीएम साहब अपनी चुप्पी साध रहे और बोल रहे हैं कि हमें अभी अतिक्रमण हटाने के लिए यहाँ पर कोई इंतजाम नहीं है।
जालोर जिले के मांडवला गांव में पर्युषण पर्व के पहले दिन वामा माता का थाल छप्पन भोग अर्पण कार्यक्रम का आयोजन किया गया।
इस दौरान लाभार्थी उपचंद जी संघवी परिवार ने भगवान पार्श्वनाथ के माता पिता बनने का लाभ लिया। जैन समाज की बच्चियों ने रंगारंग नृत्य भी पेश किया। बता दें कि देश भर से लगभग 300 लोग इस वर्ष पर्युषण करने मांडवला गांव में आए हुए हैं। साध्वी ने पूरे कार्यक्रम का बेहतरीन ढंग से संचालन किया। पर्युषण पर्व में अपने आसपास के सभी लोगों से किए गए कार्यों के लिए जैन बंधुओं द्वारा माफी मांगी जाती है। आठ दिनों तक भक्ति प्रवचन रोजाना सुबह शाम आयोजित किए जाते हैं। इस अवसर पर जैन समाज के श्रावक श्राविकाएं मौजूद रहे। जालौर से शंकरलाल चौधरी की रिपोर्ट। डीडवाना शहर के राजकीय बांगड़ हॉस्पिटल में निर्माण संबंधी गंभीर खामियां सामने आई हैं। हाल ही में अस्पताल में स्थित तीन निःशुल्क मुख्यमंत्री दवा वितरण केंद्रों में से एक काउंटर की छत गिर गई। इस घटना में कोई बड़ा हादसा होते होते टल गया, क्योंकि घटना के समय वहां कोई मौजूद नहीं था। छत गिरने से अंदर पड़ी कुर्सी और टेबल टूटकर क्षतिग्रस्त हो गई। इसके अलावा पास में बने अन्य दो डीडीसी काउंटर की छत भी कमजोर है और वह भी कभी भी गिर सकती है। अस्पताल के कई हिस्सों की बिल्डिंगें खराब हालत में हैं। पूर्व में भी अस्पताल में बने क्वार्टरों की बालकनी और छज्जे गिर चुके हैं, लेकिन अब तक अस्पताल प्रशासन ने इन समस्याओं के समाधान के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाया है। एक साल पहले डॉक्टरों और स्टाफ के निवास क्षेत्र की बालकनी और छज्जे भी गिर चुके थे, जिनका मलबा अभी तक वहां पड़ा हुआ है। अस्पताल में रोजाना हजारों मरीज आते हैं और उनके लिए तीन डीडीसी काउंटर बनाए गए हैं, लेकिन ये काउंटर भी मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए अपर्याप्त है। नए काउंटर बनाने या मौजूदा काउंटरों को सुधारने के बजाय अस्पताल प्रशासन ने इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया। इस प्रकार की लापरवाहियों को देखते हुए सरकार और संबंधित अधिकारियों से अपील है कि वे अस्पताल के भवनों की स्थिति पर ध्यान दें और तत्काल मरम्मत व सुधार के कार्य शुरू करें, ताकि भविष्य में किसी भी संभावित दुर्घटना से बचा जा सके। डीडवाना से मोहम्मद शाकिर की रिपोर्ट। बस्सी में माली विकास संस्थान के द्वारा आज कैबिनेट मंत्री अविनाश गहलोत का भव्य स्वागत किया गया। कैबिनेट मंत्री गहलोत गंगापुर सिटी के दौरे पर रहे। इस दौरान बस्सी फल मंडी में पार्टी कार्यकर्ताओं और माली विकास संस्थान के पदाधिकारियों द्वारा कैबिनेट मंत्री अविनाश गहलोत का राजस्थानी परंपरा से माला साफा पहनाकर स्वागत किया गया। कैबिनेट मंत्री गहलोत ने कहा कि राजस्थान सरकार की जन कल्याणकारी योजनाएं हर जरूरतमंद तक पहुंचे, इसके लिए हम लगातार प्रयासरत हैं। साथ ही मंत्री ने कहा कि मेरी कामना है कि समस्त भारतवासियों में एकजुटता बनी रहे। साथ ही उन्होंने बारिश के दौरान नदी नालों पर सावधान रहने की सलाह भी दी। इस अवसर पर माली विकास संस्थान के अध्यक्ष राम कल्याण सैनी सहित बस्सी की आम जनता मौजूद रही। जयपुर कोटखावदा से सौभाग सैनी की रिपोर्ट। उदयपुर जिले के कुराबड़ तहसील से बड़ी खबर सामने आ रही है। बेमला ग्राम पंचायत के एनिकट तालाब में नहाते हुए चार स्कूली बच्चों की मौत हो गई। तीन बालिकाएं और एक बालक की डूबने से मौत हुई है। चारों बालक स्कूल के बाद जंगल में बकरियां चराने गए थे। इस दौरान चारों बच्चे पानी के एनिकट तालाब में नहाते वक्त अधिक गहराई में जाने से डूब गए। इस हादसे की सूचना पर ग्राम पंचायत बेमला के सरपंच भरत मीणा तत्काल मौके पर पहुंच गए। सूचना पर कुराबड़ थाना पुलिस भी मौके पर पहुंची। पुलिस की मौजूदगी में ग्रामीणों द्वारा एनिकट तालाब में से तीन बच्चों के शव बाहर निकाल लिए, जबकि एक बच्चे की तलाश अभी तक जारी है। इस हादसे की सूचना मिलते ही क्षेत्र के कई जनप्रतिनिधि भी मौके पर पहुंच गए। पुलिस ने तीनों बच्चों के शव को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल पहुंचाया।
आपको बता दें कि एक दिन पूर्व चित्तौड़गढ़ जिले के बिलोदा में भी हादसा हो गया था। इस हादसे में चार बालिकाओं की भी डूबने से मौत हो गई थी। उदयपुर से शंकर सरगरा की रिपोर्ट। प्रदेश में कमर्शियल गैस सिलेंडर के दाम बढ़ सकते हैं। कमर्शियल गैस सिलेंडर के दामों में 17 से 18 रुपए की वृद्धि संभव मानी जा रही है, जिसको लेकर आज दर वृद्धि की घोषणा की जा सकती है। गैस की नई दरें कल 1 सितंबर सुबह से लागू होंगी। राजस्थान के 17 जिलों में जारी किया बारिश का येलो अलर्ट, मध्यम बरसात होने की संभावना जताई है। घरेलू गैस सिलेंडर के दाम यथावत रहेंगे। घरेलू गैस सिलेंडर आठ सौ छह दशमलव पचास रुपए प्रति सिलेंडर है। जयपुर में कमर्शियल गैस सिलेंडर अभी सोलह सौ अस्सी रुपए का है। एक अगस्त को भी कमर्शियल सिलेंडर के दाम बारह रुपए बढ़े थे। जयपुर से ब्यूरो रिपोर्ट। श्री माधोपुर के पंचाली फाटक पर टीडी नाथ आश्रम में मनाए जाने वाले गणेश चतुर्थी को गणेश जी के सोलहवें पाटोत्सव को हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी बड़े धूमधाम के साथ मनाया जाएगा, जिसको लेकर आज से आश्रम में धार्मिक कार्यक्रमों की शुरुआत हुई, जिसके तहत आज शहर में भव्य और विशाल कलश यात्रा निकाली गई। कलश यात्रा आश्रम से शुरू होकर शहर के मुख्य मार्ग से गुजरती हुई वापस टीडी नाथ आश्रम पहुंची। कलश यात्रा के दौरान आश्रम की ओर से जीवंत झांकियां भी सजाई गई। आश्रम में आज से श्रीमद् भागवत कथा का शुभारंभ भी किया गया। सात सितंबर को मेहरोली जोड़ादास आश्रम के राममूर्ति दास महाराज अपने संगीतमय वाणी में कथा वाचन करेंगे। टीडीनाथ आश्रम के महंत श्री श्री 108 बालकगिरी महाराज ने बताया कि गणेश जी के सोलहवें पाटोत्सव के उपलक्ष्य में आश्रम में आज से धार्मिक कार्यक्रमों का शुभारंभ हुआ। सात सितंबर शनिवार को गणेश जी का दुग्धाभिषेक व पंचामृत अभिषेक किया जाएगा व गणेश चतुर्थी धूमधाम के साथ मनाई जाएगी। श्री माधोपुर से रविकांत अग्रवाल की रिपोर्ट। रायसिंह नगर में पिछले 10 सालों से हरि नारायण सेवा समिति द्वारा कई जन कल्याणकारी कार्य करवाए जा रहे हैं। इसी कड़ी में आज शनि मंदिर परिसर में समिति द्वारा ठंडे पानी का वाटर कूलर लगाया गया। वहीं सेवा समिति द्वारा बस स्टैंड पर भी ठंडे पानी का एक चिलिंग प्लांट लगाया गया है। कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि नगरपालिका कार्यवाहक अध्यक्ष बलजिंदर कौर ने शिरकत करते हुए वाटर कूलर का फीता काटा। इस दौरान नगरपालिका अध्यक्ष के पति देव भीम अरोड़ा, सेवा समिति के अध्यक्ष कुलदीप सिंह गिल सहित शहर के गणमान्य लोग मौजूद रहे। रायसिंह नगर से राजू शर्मा की रिपोर्ट। केंद्रीय पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत आज अल्प प्रवास पर जोधपुर पहुंचे। जोधपुर एयरपोर्ट पर केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत का पार्टी के कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया। इस दौरान केंद्रीय मंत्री शेखावत ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि जोधपुर में नाबालिगों के साथ हो रहे अत्याचार दुर्भाग्यपूर्ण है। इस तरह के हालात बिल्कुल ही स्वीकार्य नहीं है। केंद्रीय पर्यटन मंत्री शेखावत ने कहा कि प्रशासन को तुरंत इस बात पर संज्ञान लेते हुए सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। अगर आधिकारिक चूक हुई तो इसके लिए जिम्मेदार जो भी है उसके खिलाफ कठोर कार्रवाई सरकार करेगी। इसके अलावा हरियाणा में हो रहे चुनाव को लेकर उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी सभी चुनाव गंभीरता के साथ लड़ती है और मुझे पूरा भरोसा है कि हरियाणा में डबल इंजन की सरकार ने पिछले 10 साल से हरियाणा व देश में प्रगति की है। हरियाणा में भी परिवर्तन हुआ है और इस बार निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी हरियाणा में बहुमत से सरकार बनाएगी। जोधपुर से मनोहर सिंह की रिपोर्ट।
सर हरियाणा में चुनाव है सर आप प्रभारी भी हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने सभी अपने कार्यकर्ताओं को, क्योंकि हम सभी चुनाव गंभीरता के साथ में लड़ते हैं, कुछ अवसर प्रदान किए हैं और मुझे पूरा भरोसा है कि जिस तरह से डबल इंजन की सरकार ने पिछले दस साल में देश में प्रगति की और हरियाणा में भी उसी के साथ में परिवर्तन हुआ है, हरियाणा में निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी विजयी होगी।
सर एक दुष्कर्म का मामला आज भी सामने आ गया, बहुत ज़्यादा बुरा।
देखिए, निश्चित रूप से दुर्भाग्यपूर्ण है। मैंने प्रशासन से लगातार इसके लिए बात की है। इस तरह की हालात बिल्कुल भी स्वीकार्य नहीं है। प्रशासन को तुरंत इस बात पर कॉग्निजेंस लेकर के कार्रवाई करनी चाहिए, वरना इस तरह के अधिकारी जो कोई भी इसके लिए जिम्मेदार है उनके खिलाफ कठोर कार्रवाई सरकार करे। माननीय मुख्यमंत्री जी से मैंने इसके लिए निवेदन किया।
आप मीटिंग भी लेंगे सर?
Khabar Din Bhar में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए न्यूज़ 21।